Hey guys, welcome to my magic channel Hindi magic tricks. तो गाइस, काफ़ी समय से कुछ कमेंट्स आ रहे थे कि विजय भाई हमें वो टिकटॉक वाली magic ट्रिक करके दिखाइए जिसमें एक नोट के अंदर स्पून को आर पार करके दिखाया जाता है। तो गाइस, आज के इस मैजिक वीडियो में दिल थाम के बैठिए, यूट्यूब पे पहली बार ये जो magic ट्रिक है आपको मैं दिखाने वाला हूँ और बाद में सिखाने भी वाला हूँ। और गाइस, देखने में ये जो magic ट्रिक है काफ़ी कमाल और हार्ड लगती है, आपको ऐसा लगेगा कि ये magic आप सीख ही नहीं सकते। लेकिन गाइज मैं आपको बता दूं, अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखोगे बिना स्किप किए तो आप भी आसानी से इस magic को सीख जाएंगे। तो चलिए पहले मैं आपको ये magic करके दिखा देता हूं और बाद में आपको सिखा भी दूंगा। तो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हो कि मेरे पास यहाँ पे एक सिंपल सा स्पून है और इस स्पून के अलावा मेरे हाथों में यहाँ पे कुछ भी नहीं है। दूसरा हाथ भी मैं आपको चेक करा देता हूँ, दोनों साइड से दोनों हाथ आपको मैंने चेक करा दिए। तो गाइज, आज के इस मैजिक वीडियो में इस magic को करने के लिए हमें इस स्पून के अलावा ज़रूरत पड़ती है एक सिंपल से नोट की, ठीक है। तो आप देख सकते हो जो नोट है सौ रुपये का है और ये बिल्कुल से नॉर्मल नोट है, ठीक है। इसमें कहीं भी कोई कट वगैरह नहीं है, देख सकते हो नॉर्मल सा ही नोट है, बिल्कुल कुछ भी नहीं है इसके अंदर। तो गाइज, आज के इस मैजिक वीडियो का आप शुरू से लेकर एंड तक ध्यान से देखते रहिए। अगर आपने थोड़ा सा भी स्किप किया तो आपको magic समझ में नहीं आएगा। और सीरियसली गाइज, अगर आप इसको magic को सीखना चाहते हैं तो आपको ये वीडियो एंड तक देखना पड़ेगा बिल्कुल पूरा, ठीक है, स्किप बिल्कुल ना करना। तो चलिए गाइज, मैं magic आपको पहले करके दिखाता हूँ और फिर बाद में आपको सिखा भी दूंगा। तो गाइज, मैं क्या करता हूँ कि सबसे पहले इस नोट को कुछ इस तरीके से फोल्ड कर देता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया फोल्ड। अब क्या करता हूँ कि जो स्पून है, अब स्पून को लेता हूँ और मैं डालता हूँ इसे नोट के ठीक बीचों बीच से यहाँ से, ठीक है। और मैं काउंट करूंगा one two three, three count पे गाइस ये जो चम्मच है, ठीक है, जो स्पून है, ये आर पार हो जाएगी इस नोट के आपकी आंखों के सामने। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपकी आंखों के सामने पहले इस स्पून को निकालने वाला हूं इस नोट के बिल्कुल से बाहर, ठीक है। One two three. तो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हो जो हमारी स्पून है वो बिल्कुल से बाहर निकल चुकी है इस नोट के, ठीक है, बिल्कुल आर पार हो गई है इस नोट के जो स्पून है, ठीक है। तो अब मैं आपको ये नोट इधर उधर हिला के दिखाता हूं। तो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हो कि जो हमारी स्पून है बिल्कुल नोट के आर पार हो चुकी है। तो गाइस, ये जो magic है आपने टिकटॉक पे भी देखा होगा, लेकिन आपको ये समझ में नहीं आता होगा कि इसे कैसे किया जाता है। कुछ सब्सक्राइबर्स ने हमें कमेंट्स करके बोला था, इसलिए आज मैं इसको रिवील कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हो बिल्कुल बीचों बीच से ये जो स्पून है वो निकल चुकी है, ठीक है। तो अब गाइस, मैं आपकी आंखों के सामने इस चम्मच को बाहर निकाल दूंगा इस नोट के, ठीक है। वन टू और ये थ्री।
तो गाइस जस्ट देखा आपने, ये जो चम्मच है बिल्कुल बाहर आ चुकी है इस नोट के। तो गाइस इस चम्मच को मैं करता हूँ साइड और अब आपको ये नोट खोल के दिखा देता हूँ। आपको ऐसा लग रहा होगा जो नोट है इसमें किसी ना किसी टाइप का कोई कट है या फिर मैंने नोट को चेंज कर दिया होगा, लेकिन गाइस ऑनेस्टली बोल रहा हूँ कोई इस नोट के अंदर कट नहीं था, ठीक है, और ना ही मैंने इस नोट को चेंज किया है। तो अभी आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये जो नोट है फटा हुआ है या कटा हुआ है, तभी इसमें से जो चम्मच है वो आर पार हो गई थी। लेकिन गाइस यहाँ पे मैं करूँगा थोड़ा सा magic. अब ये नोट मैं आपको खोल के दिखा देता हूं। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो कि नोट हमारा बिल्कुल ठीक ठाक है, सही सलामत है, इसको कोई भी कट वगैरह नहीं है, आप देख सकते हो बिल्कुल नॉर्मल सा नोट है। तो गाइस आप सरप्राइज हो गए होंगे, लेकिन सरप्राइज होने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस magic को मैं आपको सिखाने वाला हूं। तो गाइस इस magic को सीखने से पहले आपको एक छोटा सा काम करना है मुझे सपोर्ट करने के लिए। इस वीडियो को लाइक करके अपने फेसबुक और व्हाट्सएप पे शेयर जरूर करें। और हाँ गाइस, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आगे और भी अच्छे अच्छे magic के वीडियोस देखने के लिए और magic सीखने के लिए। तो चलिए गाइस magic को सीख लेते हैं। तो गाइस इस magic को करने के लिए आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अगर आप बिना प्रैक्टिस के किसी को भी ये magic दिखाओगे इस magic का सीक्रेट जानने के बाद, तो आप गाइस पकड़े जाओगे, आपका magic पकड़ में आ जाएगा और फिर मुझे आप बोलोगे कमेंट करके कि विजय भाई आपके magic पकड़ में आ जाते हैं, ठीक है। तो थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेना इस magic को करने से पहले, ठीक है। अब करना क्या क्या है अब आप देख लीजिए। तो इस magic को करने के लिए आपको एक नोट चाहिए, कोई भी नोट आप यूज़ कर सकते हैं, और आपको चाहिए एक, एक नहीं दो स्पून, और ये दोनों स्पून एक जैसे दिखते हैं, ठीक है, सेम साइज है। तो होता क्या है कि मैं कुछ इस तरीके से स्पून पकड़ के रखता हूँ स्टार्टिंग में और आपको दिखा देता हूँ। देखो कि मेरे पास यहाँ पे एक स्पून है, लेकिन होते कितने हैं, ये दो स्पून होते हैं। अगर मैं साइड से दिखा दूँ तो गाइस पता चल जाएगा कि दो हैं, ठीक है। तो मैं कुछ इस तरीके से इसे चेंज करके दिखा देता हूँ, दोनों हाथ अपने चेक करा देता हूँ। देखिए दोनों हाथों में कुछ नहीं है आगे पीछे। और फिर इस magic को करने के लिए हमें एक नोट चाहिए, ठीक है। तो इस नोट को मैं इस तरह से फोल्ड कर लेता हूँ आपकी आंखों के सामने और फिर इस चम्मच को उल्टा करके यहाँ से पकड़ता हूँ मैं, ठीक है। यहाँ से पकड़ने का रीज़न इतना सा है कि जब मैं इसे यहाँ से पकड़ता हूँ तो जो ऊपर आप देख सकते हो गैप क्रिएट हो गया है इन दोनों स्पून्स के बीच में। तो इसी गैप का मैं फ़ायदा उठाता हूँ और जो नोट है उसे मैं कुछ इस तरीके से डालता हूँ। पीछे से देख लीजिए, आगे से ऐसा लगता है कि मैं नोट के अंदर इस चम्मच को डाल रहा हूँ, लेकिन पीछे से आप देख सकते हो कि दोनों चम्मचों के बीच में ये नोट जा रहा है, ठीक है। तो अब इसे आर पार कैसे किया मैंने, ठीक है, वो देख लीजिए। मैं इसके बाद यहाँ से इसे पकड़ लेता हूँ चम्मच को और फिर वन टू थ्री जब काउंट करता हूँ तो अपना जो थंब है मेरा, इसे गाइज मैं ऊपर स्लाइड करता हूँ इस चम्मच को थंब से, कुछ इस तरीके से। देखो वन टू थ्री। तो सामने से देखने से ऐसा लगता है कि जो चम्मच है बिल्कुल पार हो चुकी है नोट के, जबकि गाइस जो पहली चम्मच है वो तो यही है और जो दूसरी चम्मच पीछे वाली वो मैंने ऊपर अपने थंब से स्लाइड करके ऊपर निकाल दी है। फिर मैं बोलता हूँ कि अब थोड़ा सा और इसको अंदर मैं डालता हूँ नोट को, तो थोड़ा सा और खिसका देता हूँ पीछे से, पीछे वाली चम्मच को और खिसका देता हूँ, तो कुछ इस तरीके से ऐसा लगता है कि मैं नोट को और अंदर घुसा दिया चम्मच के, ठीक है। और फिर चारों तरफ मैं इसके दोनों साइड में कुछ इस तरीके से हिला हिला के दिखा देता हूँ। देखो नोट के बीचों बीच से जा रही है चम्मच। और जब एक चीज़ और यहाँ पे सीक्रेट है कि जब हम इस चम्मच को बाहर निकालते हैं, ठीक है, नोट के बाहर खींच के निकालते हैं, थोड़ा स्पीड से निकालेंगे और उसके साथ ही इस चम्मच को थोड़ा नीचे खींच लेंगे हम अंगूठे से ही, जो पीछे वाली चम्मच है। अगर इसको नहीं खींचेंगे तो क्या होगा, पहले मैं खींच के दिखाता हूँ कैसे खींचते हैं। वन टू थ्री। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि अब वो चम्मच ऊपर थी वो नीचे चली गई है। अगर नहीं खींचूंगा तो कुछ इस तरह से वो चम्मच दिखाई दे जाएगी पीछे वाली। तो गाइज इस चीज़ का हमें खास ध्यान रखना है, ठीक है, नहीं तो आपका magic पकड़ में आ जाएगा। तो I hope guys आपको ये जो magic है वो समझ में आ गया होगा और आपने इस वीडियो को लाइक कर दिया होगा। नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बता देना कि वीडियो आपको कैसा लगा।